तो गाइस आज मेरे पास यहाँ पे एक लेटेस्ट लैपटॉप है जो कि Asus की तरफ से Asus Vivobook 14X और ये लेटेस्ट 13 जनरेशन की प्रोसेसर के साथ आती है। एच सीरीज का प्रोसेसर है, अलॉन्ग विद that इसके अंदर आप लोग को एक डेडिकेटेड जीपीयू देखने को मिल जाती है। तो चलिए इस बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है और कैसे ये फंक्शन करता है, सब कुछ बात करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो को देखना। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं फ्रेश अपडेट्स। अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर बाद में करना। बट एक चीज़ है, टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन करो, अमेजिंग डील्स वगैरह शेयर करता हूँ जो बिल्कुल ही फ्री है, आप लोग झटपट जाके ज्वाइन कर सकते हो। At the rate fresh updates मेरा हैंडल है। तो चलिए लैपटॉप को अनबॉक्स करते हैं। तो फर्स्ट चीज़ हमें यहाँ पे Asus Vivobook की ब्रांडिंग टॉप साइड में मिलती है, then Intel inside लिखा गया है ऊपर के साइड में। और इसको अगर खोलते हैं, खोलने के साथ साथ ये रहा लैपटॉप, लैपटॉप को रखते हैं हम लोग साइड में। और उसके साइड में हमें एक जो है पाउच मिल जाता है जिसके अंदर एक नाइन्टी वाट की अडाप्टर आपको मिलेगी और पावर केबल है। और बहुत सारी यहाँ पे लिफलेट है, जैसे कि यहाँ पे Asus की एंटीबैक्टीरियल गार्ड की एक लिफलेट आपको मिलती है। Then जो है Asus OLED का जो है एक आप लोग को लिफलेट मिलता है, क्यों आपको OLED display लेना चाहिए। अलॉन्ग विद that बहुत सारी और पुस्तकें हैं जो कि पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। और एक आप लोग को यहाँ पे क्यूआर कोड मिलता है टू एक्टिवेट the office. तो गाइस ये रहा लैपटॉप। लैपटॉप जो है यहाँ पे फुल्ली आप लोग को टॉप लिड मेटल देखने को मिलती है। फर्स्ट फील में जो है ना बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगा मुझे। कॉम्पैक्ट साइज का है। इसकी वेट की बात करें तो 1.4 केजीज के आसपास इसकी वेट है। और यहाँ पे जो टॉप लिड है इसके ऊपर जो मिनिमल Asus Vivobook की ब्रांडिंग आप लोग को मिलती है, बाकी कुछ है नहीं। उसके बाद बैक पैनल की बात करें, ये कंप्लीटली एबीएस प्लास्टिक से बनाया गया है। और यहाँ पे कटआउट्स वगैरह आप लोग खुद देख पा रहे हो, अच्छी खासी कटआउट्स है जो एयर फ्लो के लिए बहुत सही होगा। और ऊपर के साइड में हमें एयर आउटलेट का वेंट भी मिलता है और आपको इस साइड में भी आप लोग को एयर आउटलेट का वेंट मिलता है। नीचे दो बॉटम फायरिंग स्पीकर्स है और चारों साइड में आप लोग को रबर ग्रिप्स मिल जाती है ताकि वो लैपटॉप जो है ना टेबल के ऊपर स्किड ना करे। लैपटॉप तो फर्स्ट लुक वाइज मुझे सही लगा, बहुत ही लाइट वेट कॉम्पैक्ट साइज में है, तो आपको दिक्कत नहीं आएगा वाइल you are carrying. तो चलिए इसके बिल्ड क्वालिटी टेस्ट देख लेते हैं। तो फर्स्ट हम अगर इसके टॉप लिड फ्लेक्स की बात करते हैं तो टॉप लिड फ्लेक्स में देखो यार यहाँ पे बिल्कुल ही ना के बराबर यहाँ पे टॉप लिड फ्लेक्स है, क्योंकि यहाँ पे मेटल लिड आप लोग को मिलता है। वन हैंड टेस्ट की बात करें तो एक हाथ से आप इसको आसानी से खोल सकते हो, उस पर आपको बिल्कुल ही दिक्कत नहीं आता है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे हिंज की बात करूँ तो देखो यार यहाँ पे 180 डिग्री फ्लैट लेआउट के साथ आता है, तो बढ़िया आप इसको जो है 180 डिग्री तक मोड़ सकते हो। और हिंज की क्वालिटी बहुत सही यहाँ पे दी गई है, आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगा रिगार्डिंग हिंज। तो मैं अगर बात करूँ कीबोर्ड फ्लेक्स की तो थोड़ी बहुत कीबोर्ड फ्लेक्स आप लोग को मिलती है, उतना ज्यादा आप लोगों को कुछ भी वहाँ पे दिक्कत नहीं आएगा। चिकलेट कीबोर्ड है तो टाइपिंग एक्सपीरियंस भी आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। और यहाँ पे अंदर के साइड में आपको ज्यादा कुछ नहीं मिलती, यहाँ पे Asus Vivobook की ब्रांडिंग है और नीचे आप लोग को Intel और Nvidia का स्टिकर मिल जाएगा। यहाँ पे RTX thirty फिफ्टी आप लोग को मिलती है, तो वो उसका स्टिकर मिलेगा, फैंटोन वैलिडेटेड डिस्प्ले है और नीचे आप लोग को ऑफिस का लोगो मिलता है और इस साइड में जो फीचर वगैरह है इस लैपटॉप के Asus Vivobook 14X OLED लिखा गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो यार, ये वाला वेरिएंट जो है बहुत सारे वेरिएशन के साथ आता है। यहाँ पे लेटेस्ट थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर आप लोग को मिल जाता है, जहाँ पे आप लोग को फ्लॉलेस मल्टी कोर परफॉर्मेंस देने वाला, चाहे आप लोग कोडिंग कर रहे हो, मल्टीटास्किंग कर रहे हो, तो उस केस में आप लोगों को कोई भी परेशानी लेने की जरूरत नहीं, ये सारे टास्क आसानी से संभाल लेगा। तो मेरे पास जो वेरिएंट है ये दोस्तों I nine के थर्टी नाइन हंड्रेड एच की सीपीयू के साथ आता है। यहाँ पे अप टू 5.4 गीगाहर्ट्ज़ की आप लोगों को बूस्ट क्लॉक मिलती है और 14 कोर और 20 थ्रेड्स इसके अंदर है और 24 एमबी की एल थ्री कैश आप लोग को मिलेगी, 45 वाट के टीजीपी के साथ ही आती है। रैम की बात करें सोलह जीबी की डी डी आर फोर रैम है, एट जी बी ऑनबोर्ड है और एट जी बी का एक स्लॉट आप लोग को मिलेगा जहाँ पे अप टू ट्वेंटी फोर जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। स्टोरेज यहाँ पे one T B M dot two N V M E P C I S S D आप लोगों को थ्री पॉइंट ओ की मिलती है। और जीपीयू की बात करें, यहाँ पे इंटीग्रेटेड जीपीयू जो है इंटेल आइरिस एक्सी का ग्राफिक्स मिलता है और डेडिकेटेड यहाँ पे जीपीयू जो दिया गया वो है R T X thirty fifty four G B G D D R six V RAM के साथ आती है। और यहाँ पे जो टीजीपी है ये फोर्टी वाट के टीजीपी के साथ ही आप लोग को मिलती है। और दोस्तों यहाँ पे वेरिएशन की अगर बात करते हैं, बहुत सारे वर्जन के साथ आप लोग को ये वाला मिलेगा। आई फाइव की थर्टीन फाइव हंड्रेड एच के साथ भी मिलता है, जहाँ पे आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी और आर टी एक्स ट्वेंटी फिफ्टी का वर्जन भी मिल जाएगा। और I nine thirteen nine hundred H और आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मेरा वर्जन है। और यहाँ पे प्राइसिंग की बात करें, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास इसकी प्राइसिंग होने वाली है I nine का वर्जन, जो कि आप लोग चेकआउट कर सकते हो। नीचे आप लोग को लिंक मिल जाएगा। तो डिस्प्ले की बात करें, डिस्प्ले देखो अमेजिंग डिस्प्ले है, फोर्टीन इंच की टू पॉइंट एट की ओलेड पैनल आप लोग को मिलेगी, सिक्सटीन टू टेन के एस्पेक्ट रेशियो के साथ आता है, जीरो पॉइंट टू मिली सेकंड की रेस्पॉन्स टाइम है, नाइंटी हर्ट्स में आप लोग आसानी से जो हाई रिफ्रेश रेट यूज कर सकते हो और इसको जो है सिक्सटी हर्ट्स पे भी अगर आप लोग को रखना है तो रख सकते हो। और यहाँ पे चार सौ नेट की आप लोग को ब्राइटनेस यहाँ पे देखने को मिलती है स्क्रीन के अंदर। और एच डी आर की पीक ब्राइटनेस की बात करें छह सौ निट्स तक ये जा सकता है। और यहाँ पे स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें तो पचासी परसेंट की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलती है। तो यहाँ पे डिस्प्ले रिलेटेड कुछ भी इशू नहीं। चाहे आप लोग यहाँ पे कंटेंट क्रिएशन करना चाहते हो, फोटोग्राफी रिलेटेड काम करते हो, जहाँ पे कलर एक्यूरेसी की नीड है, तो ये लैपटॉप जो आपको निराशा बिल्कुल नहीं देगा। यहाँ पे आपको बेहतरीन जो है कलर आउटपुट मिल जाती है और ओलेड पैनल है और यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो सारे डिस्प्ले वगैरह को जो भी आप लोगों को चाहिए। यहाँ पे कलर प्रोफाइल अलग अलग आप लोग को मिलती है, जो कि आप खुद सेट करके अकॉर्डिंग टू your usage आप उसको यूज कर सकते हो। उसके बाद पोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो पोर्ट्स देखो यार, यहाँ पे राइट साइड में हमें डीसी इन का पोर्ट मिलता है, then H D M I two point one का पोर्ट मिलता है जो कि फोर के सपोर्ट करता है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे U S B three point two gen one type A का पोर्ट मिलता है। उसके बाद यहाँ पे U S B three point two gen one type C का एक पोर्ट मिलता है, जहाँ पे चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, तो उस पर आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और उसके बाद आप लोगों को थ्री पॉइंट फाइव एम की एक ऑडियो कॉम्बो जैक मिलती है। अगर लेफ्ट साइड की बात करें, यहाँ पे U S B three point two gen one type A का पोर्ट एक मिल जाता है। Then connectivity की बात करें तो इसके अंदर कनेक्टिविटी रिलेटेड कुछ भी इशू आपको नहीं आएगा।
यहाँ पे WiFi six E dual band WiFi आप लोग को मिलेगी, तो यहाँ पे वायरलेस कनेक्टिविटी रिलेटेड इशू बिल्कुल नहीं आने वाली है। अलॉन्ग विद that Bluetooth 5.3 का सपोर्ट है, तो चाहे आप लोग यहाँ पे वायरलेस डिवाइसेस वगैरह यूज़ करते हो तो उस पर भी कोई इशू नहीं है। उसके बाद कीबोर्ड की बात करते हैं तो कीबोर्ड देखो यार, कॉम्पैक्ट साइज का कीबोर्ड है। एसुस की अर्गोसेंस कीबोर्ड यहाँ पे यूज़ किया गया है, बैकलिट कीबोर्ड है, जहाँ पे आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। बैकलिट चिकलेट कीबोर्ड है तो आप लोग को यहाँ पे बढ़िया टाइपिंग एक्सपीरियंस भी दे देगा। ये दोस्तों अंधेरे में अगर आप लोग टाइपिंग वगैरह करना पसंद करते हो तो ये लैपटॉप आपके लिए बहुत सही होने वाला है। बहुत ही लाइट वेट है, इजीली अगर आप लोग बाहर कैरी भी करते हो तो दिक्कत नहीं आएगा। 1.4 mm के ट्रेवल डिस्टेंस है तो टाइपिंग करते वक्त आपको बिल्कुल इशू नहीं आएगा। उसके बाद ट्रैक पैड की क्वालिटी की बात करें, ट्रैक पैड यहाँ पे देखो यार ग्लास ट्रैक पैड मिलता है जिसकी क्वालिटी बहुत सही है। यहाँ पे अगर आप लोग ट्रैक पैड बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये आपको हंड्रेड परसेंट पसंद आएगा। मुझे पर्सनली बहुत सही लगा। यहाँ पे गेस्चर्स वगैरह बिल्कुल आसानी से काम करता है, टच बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्सिव है, तो आपको इशू नहीं आना चाहिए। अलॉन्ग विद that यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर एम्बेडेड है टच पैड के अंदर, और यहाँ पे कोई भी आप लोग को नम पैड वगैरह नहीं मिलता है। यहाँ पे जो स्मॉल साइज का कीबोर्ड है अलॉन्ग विद that जो टच पैड है उसके अंदर भी नंबर पैड का कोई भी यहाँ पे फीचर नहीं दिया गया इस लैपटॉप के अंदर। उसके बाद वेबकैम क्वालिटी की बात करें तो वेबकैम देखो seven twenty P thirty F P S का ही वेबकैम है, along with that A I mic का फीचर है। तो यहाँ पे एक सैंपल है वेबकैम का, आप खुद देख लीजिए, कुछ ऐसा आप लोग को आउटपुट मिलेगा।
यहाँ पे वेबकैम सैंपल की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर जो Asus Vivobook 14X OLED है इसका वेबकैम कुछ ऐसा आप लोग को मिलता है। आप लोग यहाँ पे चाहे वीडियो कॉलिंग कर रहे हो, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस आपको करनी है या फिर आप लोग ऑनलाइन मीटिंग्स वगैरह अटेंड करते हो तो उस पर कोई भी इशू नहीं है। और माइक की क्वालिटी आप जो सुनाई दे रहे हैं आपको ऑडियो, यही ऐसा ही आप लोग को मिलेगा। कोई भी एडिटिंग वगैरह ना वीडियो में ना ऑडियो में किया गया है, तो आपको अंदाजा लग गया होगा कैसा इसका वेबकैम क्वालिटी है।
तो स्पीकर्स की बात करें, यहाँ पे सोनिक मास्टर की तरफ से आप लोग को दो बॉटम फायरिंग स्पीकर्स मिलती है, तो यहाँ पे डिसेंट सा आउटपुट दे देता है। और यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर का बटन आप लोग को मिल जाएगा, जो कि आप लोग टॉगल ऑन ऑफ कर सकते हो वाया माई एसुस सॉफ्टवेयर, और जिसकी मदद से आप लोग को डिसेंट साउंड क्वालिटी ये प्रोवाइड कर देता है। उसके बाद बैटरी की बात करें, बैटरी देखो यार यहाँ पे फिफ्टी वाट आवर की थ्री सेल की लिथियम आयन बैटरी मिलती है और नाइन्टी वाट आवर की एसी अडाप्टर है, जो कि क्लेम कर रहा है कि फोर्टी नाइन मिनट के अंदर सिक्सटी परसेंट तक चार्ज कर देता है, तो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। और ये जो है ना यूजुअली बैकअप देता है from three to four hours on an average, जो कि मिक्स्ड यूसेज में यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप लोग यहाँ पे ब्राइटनेस बिल्कुल लो कर रहे हो और साथ ही साथ यहाँ पे कीबोर्ड का ब्राइटनेस जो है वो कंप्लीटली ऑफ अपने कर दिया और पावर सेविंग मोड यूज़ कर रहे हो, इंटेल आइरिस एक्सी का ग्राफिक्स यूज़ कर रहे हो, तो उस केस में आप लोग आसानी से चार से पाँच घंटे तक यहाँ पे यूज़ कर सकते हो अगर आप लोग बहुत मिनिमल यूज़ करते हो। बाकी मिक्स यूसेज में थ्री टू फोर आवर्स के बीच में ये बैकअप देता है। उसके बाद सॉफ्टवेयर की बात करें, यहाँ पे एम एस ऑफिस 2021 का वर्जन आप लोग को मिल जाएगा लाइफ टाइम के लिए। विंडोज इलेवन होम है और माई एसुस की एप्लीकेशन आप लोग को मिलेगी। और एक एप्लीकेशन है जो कि प्रो क्रिएटर हब है, जो क्रिएटर्स लोग हैं उन लोग के लिए ये सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा काम में आता है, जिसके थ्रू आप लोग जो आपकी कलर प्रोफाइल वगैरह को एडजस्ट करना है वो भी कर सकते हो। तो यहाँ पे अपग्रेड ऑप्शंस की बात करते हैं तो अपग्रेड ऑप्शंस में देखो रैम यहाँ पे ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, बट अब तो उसको निकाल के अपग्रेड करना है सिक्सटीन जीबी का और एक स्लॉट आप लगा सकते हो। और यहाँ पे एसएसडी के अपग्रेड की बात करें तो यहाँ पे कोई भी आप लोग को एडिशनल स्लॉट नहीं मिलता है, बट जो जो स्लॉट है उसको आप लोग रिप्लेस करके और भी अपग्रेड आपको करना है तो वो कर पाओगे। उसके बाद थर्मल डिजाइन यहाँ पे देखते हैं तो देखो यार यहाँ पे आपको डुअल वेंट मिल जाती है, दो हीट पाइप्स आप लोग को मिलती है। यहाँ पे जो ASUS की आइस कूल थर्मल टेक्नोलॉजी है इसकी मदद से आपका जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा स्टेबल रहता है और नॉइज लेवल भी बहुत ज़्यादा कम है। यहाँ पे लेस देन 40 dBA की आप लोग को साउंड ये प्रोवाइड कर देता है ऑन स्टैंडर्ड मोड। अगर टर्बो मोड वगैरह में रखते हो तो थोड़ा बहुत आप लोग को यहाँ पे नॉइज़ मिलती है, बट नॉर्मली ये बिल्कुल ही नॉइज़ आप लोग को नहीं देगा। तो इंटरनल यही था जो कि आप लोग खुद यहाँ पे देख पा रहे हो, पॉज करके सारी चीज़ें इन डिटेल देखते हैं तो देख सकते हो। तो दोस्तों अभी बारी आती है यहाँ पे परफॉर्मेंस जानने की। तो परफॉर्मेंस की बात करें तो देखो रूम का टेम्परेचर लगभग 27 टू 28 डिग्री के आसपास मेंटेन था और यहाँ पे चार्जर प्लग इन करके हाई परफॉर्मेंस मोड एनाबल करने के बाद सारे टेस्ट मैंने कंडक्ट किया था। तो चलिए अभी डायरेक्टली जंप करते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या मुझे रिजल्ट मिला। फर्स्ट मैंने जो ट्राई किया वो है थ्री डी मार्क की तरफ से टाइम स्पाई, जहां पे मुझे स्कोर मिला 3719, जहां पे ग्राफिक्स स्कोर 3445 और सीपीयू स्कोर 6789। और यहाँ पे बैटलफील्ड 5 1440p ultra में यहाँ पे 40 प्लस एफपीएस बता रहा है। तो यहाँ पे Gaming Test हम लोग बाद में करेंगे, देखते हैं कितना आप लोगों को गेमिंग परफॉर्मेंस ये दिलवा देता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लेंडर टेस्ट भी किया। ब्लेंडर टेस्ट के अंदर यहाँ पे तीन अलग अलग सैंपल्स पर मिनट ट्राई किया था, जैसे कि मॉन्स्टर के अंदर हमें 100.50 यहाँ पे सैंपल्स पर मिनट मिला, then junk shop में 63.18 एंड क्लासरूम में 46.12। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ट्राई किया सिनेबेंच R23, जहाँ पे मल्टी कोर का स्कोर मिला 16508, जो कि बहुत सही है। अलॉन्ग विद यहाँ पे सिंगल कोर भी देखने को मिलता है 2028, जो कि बहुत सही स्कोर मैं मानता हूँ। यहाँ पे थर्टीन जनरेशन बहुत ज़्यादा एक्सेलेंट परफॉर्म करता है। तो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे गीक बेंच ट्राई किया, तो गीक बेंच के अंदर हमें अलग अलग स्कोर मिलती है, जैसे कि यहाँ पे सीपीयू टेस्ट मैंने किया, जहाँ पे मुझे मल्टी कोर का स्कोर 10,019 देखने को मिला एंड सीपीयू के सिंगल कोर 2656। और यहाँ पे उसके बाद मैंने ओपन सीएल का स्कोर भी मैंने ट्राई किया, इंटेल आइरिस एक्सी में मुझे स्कोर जो मिला वो है 1478। और यहाँ पे जो RTX 3050 की ओपन जीएल स्कोर है ये है 50,991, जो कि बहुत सही स्कोर है। यहाँ पे लाइट वेट लैपटॉप है और 40 वाट की टीजीबी के साथ आता है, तो इससे ज़्यादा आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हाँ, अगर मैं डेडिकेटेड जो जीपीयू गेमिंग लैपटॉप्स के साथ आती है, जहाँ पे आप लोगों को बहुत बढ़िया 90 वाट की टीजीबी के साथ मिलती है, उस पर बहुत ज़्यादा स्कोर आएगा। यहाँ पे ये जो लैपटॉप है लाइट वेट यूजर्स के लिए है, तो 40 वाट के अंदर ये एक बहुत ही ज़्यादा सही स्कोर है। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्रिस्टल डिस्क मार्क ट्राई किया, जहाँ पे आप लोगों को एसएसडी का रीड राइट स्पीड पता चलेगा, तो आप पॉज करके भी यहाँ पे सारे रिजल्ट देख सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे वीडियो एडिटिंग किया, तो वीडियो एडिटिंग के अंदर बहुत सही रिजल्ट मिला। यहाँ पे मैंने फोर के एडिटिंग कर रहा था और यहाँ पे जो दो लेयर्स की फोर के एडिटिंग थी, जहाँ पे एक एडजस्टमेंट लेयर था जिसके अंदर मैंने कलर ग्रेडिंग वगैरह करके रखा था, और यहाँ पे नीचे ऑडियो लेयर भी था। चार मिनट पचास सेकंड के आसपास था, टोटल फाइव मिनट्स आप पकड़ के चल सकते हो। ये मैंने रेंडर किया फोर के के अंदर, जो कि हाईएस्ट सेटिंग था, और वहां पे मुझे टाइम सिर्फ और सिर्फ लगा सेवन मिनट्स एंड थर्टी सेकेंड और हंड्रेड परसेंट जीपीयू यूसेज यहाँ पे हो रहा था। और एक चीज़ है कि यहाँ पे जब भी आप लोग टाइमलाइन वगैरह स्क्रब करते हो, फुल टाइमलाइन मैंने स्क्रब करने की कोशिश किया था, सिंगल लेयर था और एक जो एडजस्टमेंट लेयर था, तो वहाँ पे मुझे कोई दिक्कत नहीं आया। अगर मल्टी लेयर में करते हो तो शायद से फुल में आपको दिक्कत आ सकता है, तो हाफ टाइमलाइन कर लेना, उस पर आपको बेहतरीन स्मूथ जो है वर्क फ्लो दिखाई देगा।
और अगर टेन एट्टी लेवल की एडिटिंग करते हो तो पूछो ही मत, आप आसानी से कर सकते हो। उसके बाद फोटोशॉप ट्राई किया तो फोटोशॉप यार एआई फीचर भी अगर आप लोग यूज़ करते हो, जनरेटिव एआई वगैरह, उस पर भी आप लोग को दिक्कत नहीं आएगी, ये आसानी से संभाल लेता है। तो just go with it for content creation purpose. तो अभी बात करते हैं यहाँ पे Gaming Test की। तो देखो यार यहाँ पे RTX 3050 भले ही ये TGP 40 वाट की हो, बट यहाँ पे आपको Gaming Test तो करवा के आपको रिजल्ट देना बनता है। तो first game on the list is Valorant, जो कि मैंने यहाँ पे 1920 बाई 1200 रिजोल्यूशन में यूज़ किया था और यहाँ पे वी सिंक था ऑफ और मीडियम क्वालिटी मैंने यहाँ सेट कर दिया था। और FPS मुझे 220 से लेकर 230 FPS के बीच में बार बार फ्लक्चुएशन मिल रहा था। और CPU की टेम्परेचर लगभग 80 डिग्री सेल्सियस टच कर रहा था और GPU लगभग 75 डिग्री के आसपास। और यहाँ पे जो GPU का वाटेज है ये 36 वाट तक ये कंज्यूम कर रहा था। नेक्स्ट मैंने ट्राई किया वारजोन, जो कि सेम रिजोल्यूशन 1920 बाई 1200 वी सिंक था और DLSS मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया था, बैलेंस में सेट कर दिया था और क्वालिटी जो है रिकमेंडेड जो दिया था उसी पे मैंने सेट करके गेम प्ले वगैरह किया। और FPS मुझे 80 प्लस FPS मिल रहा था ऑन एन एवरेज। और यहाँ पे CPU के टेम्परेचर लगभग 76 से लेकर 80 डिग्री तक बार बार फ्लक्चुएट कर रहा था और 20 वाट की यहाँ पे CPU maximum use हो रहा था। और GPU की यहाँ पे बात करें टेम्परेचर 71 से लेकर 75 डिग्री के आसपास मेंटेन था और यहाँ पे 36 वाट ये टोटल कंज्यूम कर रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे GTA 5 try किया, जो कि यहाँ पे फर्स्ट ट्राई किया मैंने 2.8 के रिजोल्यूशन, जो कि two double eight zero into eighteen hundred है, वेरी हाई प्लस हाई का मिक्स्ड प्रीसेट था। और FPS मुझे 56 से लेकर 58 FPS के बीच में मिल रहा था ऑन एन एवरेज। और CPU की टेम्परेचर लगभग 70 टू 72 डिग्री के आसपास फ्लक्चुएट हो रहा था और GPU लगभग 69 टू 70 डिग्री के आसपास। और यहाँ पर TGP की बात करें, TGP consumption GPU की एकदम 100% देखने को मिली, 40 वाट तक यहाँ पे TGP consume कर रहा था और यहाँ पर 75 वाट की जो है ना पावर ये CPU consume कर रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे 1920 बाई 1200 में GTA 5 को टेस्ट किया, जहाँ पे मुझे FPS on an average 100 plus मिल रहा था। CPU के टेम्परेचर लगभग 75 से लेकर 77 डिग्री जा रहा था, तो थोड़ा हाई है। और यहाँ पे 18 वाट तक TGP ये कंज्यूम कर रहा था, तो पावर कंजम्पशन यहाँ पे CPU की थोड़ी बढ़ चुकी थी। और यहाँ पे GPU का टेम्परेचर जो है 73 से लेकर 75 डिग्री के आसपास जा रहा था और यहाँ पर भी 40 वाट के आसपास यहाँ पे कंज्यूम कर रहा था TDP। तो यहाँ पे गेमिंग के मामले में GTA 5 बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है ऑन this laptop. और अलग भी गेम्स आप कंज्यूम करना चाहते हो जैसे वैलोरेंट हो गया, कॉल ऑफ ड्यूटी, तो वहाँ खेल सकते हो। और जितने भी गेम्स है आप जो है टेन एट्टी पे लेवल में अच्छी खासी FPS में खेलना है कभी कभार कैजुअली, तो आप आसानी से खेल सकते हो। तो अभी फाइनल कंक्लूजन की बात करें, क्या ये प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए, तो देखो यार ये वाला प्रोडक्ट बहुत सही प्रोडक्ट है अगर आप लोग कंटेंट क्रिएशन करना चाहते हो, क्रिएटर हो, या फिर अगर आप लोग ऑफिस में यूज़ करना चाहते हो, एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए यूज़ करते हो, ऑफिस में ले जाते हो तो कैरी करने में भी आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। कॉलेज स्टूडेंट हो तो वहाँ पर भी आपको इशू नहीं आएगा। इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, अगर आप लोग को यहाँ पे कोडिंग करना है या फिर अगर आप लोग को आर्किटेक्चर सॉफ्टवेयर वगैरह बनानी है तो ये सारी चीज़ें संभाल लेगा। एच सीरीज का पावरफुल प्रोसेसर आप लोग को मिल जाता है थर्टीन जनरेशन का, along with the dedicated GPU है, तो जीपीयू इंटेंसिव टास्क में भी कोई भी रुकावट नहीं देगा। ये वाला प्रोडक्ट एक वर्थी प्रोडक्ट है, अगर आप लोग को चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाके जरूर एक बार चेकआउट करना। और कुछ भी डाउट है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हो ऑन कमेंट सेक्शन में, उसका जवाब जरूर आपको दूंगा। तो मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.